दोस्तों, आज Reena Rasoi में हम बना रहे हैं ब्रेड के पकौड़े। देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं और खाने में भी लाजवाब हैं। इसको आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा।
ब्रेड के पकौड़े में क्या क्या सामान लगता है, आइए देखते हैं। हमने छः ब्रेड ली हैं। ताज़ी ब्रेड लीजिएगा जिससे पकौड़े बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे। इसमें हम चटनी लगाने के लिए हमने दो तरह की चटनियाँ ली हैं। एक हमने टोमेटो सॉस लिया है, एक हमने आम पुदीने की चटनी ली है, जिसका वीडियो हम पहले अपलोड कर चुके हैं, आप उससे देख सकते हैं। और इसमें डालने वाले सामान है, हमने पांच आलू लिए हैं। पांच आलू को हमने बॉइल्ड कर लिया है और बॉयल करने के लिए हमने एक सीटी दी है, फिर पाँच से सात मिनट के लिए सिम आंच पर पकाया है। आलू फटने नहीं चाहिए, इसलिए आलू उबालते समय आप लोग ध्यान रखिए। और एक कटोरी हमने महीन महीन धनिया ली है। पाँच बड़े चम्मच हमने घोल बनाने के लिए बेसन लिया है। बेसन में डालने के लिए हमने आधा चम्मच नमक लिया है, आधा चम्मच हल्दी ली है, आधा चम्मच पिसा मिर्चा लिया है। और आलू के बैटर में डालने के लिए हमने आधा चम्मच नमक लिया है, आधा चम्मच घिसी हुई अदरक ली है, आधा चम्मच पिसी खटाई ली है, आधा चम्मच चाट मसाला लिया है, आधा चम्मच भुना जीरा लिया है। आप इसमें अजवाइन का भी प्रयोग कर सकते हैं और हरे मिर्ची का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब इसके साथ हम एक चटनी बना रहे हैं जो कि बहुत ही आसान चटनी है। उसके इंग्रेडिएंट्स हैं, हमने दो टमाटर लिए हैं, टमाटर खूब पके और लाल होने चाहिए। धनिया ली है हमने, धनिया की भी क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए, तभी चटनी में टेस्ट आता है। और आधा इंच हमने अदरक ली है, आधा चम्मच नमक लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिए। दो चम्मच हमने लाल सूखे मिर्चे लिए हैं, आप इसकी जगह हरे मिर्चे का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब हम पहले चटनी बनाकर रखेंगे। चटनी बनाने के लिए हमने एक मिक्सी का जार लिया है। इसमें हम टमाटर के छोटे छोटे पीस करेंगे। टमाटर का ये भाग हमेशा निकाल देना चाहिए। इसके छोटे छोटे पीसेस हम करेंगे। ब्रेड पकौड़े के साथ ये चटनी खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। टमाटर हमने महीन महीन काट लिए हैं। अब इसमें हमने धनिया भी काट ली है। धनिया हमने बहुत महीन नहीं करी है। ये चटनी आपके घर के सामानों से बड़ी आसानी से और जल्दी बन सकती है। इसमें दो सूखे मिर्ची, अदरक, अदरक हम बहुत थोड़ी सी डाल रहे हैं, आप अदरक की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। और इसमें नमक। अब इसको हम कवर करके पीस लेंगे।
हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई है। अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ, पकौड़े बनाने। पकौड़े बनाने के लिए हम सबसे पहले आलू का बैटर तैयार करेंगे। आलू के बैटर में हमने आलू को पीस लिया है। अब इसमें हम लाल मिर्चा डालेंगे, भुना हुआ जीरा डालेंगे, नमक चटनी में भी है, नमक हम बेसन में भी डालेंगे, इसलिए नमक आप सावधानी से डालिए। पिसी खटाई, अदरक, चाट मसाला दो पिंच, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और थोड़ी सी हम इसमें हरी धनिया डालेंगे। इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। हमारा चटपटा ब्रेड पे लगाने वाला बैटर बनकर तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं दूसरे प्रोसेस की तरफ। हमने बैटर का घोल बनाने के लिए चार से पाँच बड़े चम्मच बेसन लिया था। हमको बेसन बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। अब इसमें डालने वाले इंग्रेडिएंट्स, इसमें हम आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच नमक डालेंगे, आधा चम्मच पिसा मिर्चा, थोड़ा सा हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह मिला लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक पतला सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। पतल घोल बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए, बहुत ही गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। घोल बनाते वक्त आप इस बात का ध्यान रखिए कि थोड़ा थोड़ा पानी डालकर घोल को तैयार करिएगा, नहीं तो घोल में लम्स पड़ जाएंगे। इस तरह से हमारे पकौड़े अच्छे नहीं लगेंगे। घोल की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना बहुत ज़्यादा पतला। अब हम चलते हैं पकौड़े बनाने।
पकौड़े बनाने के लिए हमने ब्रेड लिए। ब्रेड ताज़ी होनी चाहिए। अब इसके ऊपर पहले हम एक चटनी की लेयर लगाएंगे। अब इसके ऊपर हम टमाटर की चटनी को हम अलग से सर्व करेंगे। चटनी को अंदर लगा देने से टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। अब इसके ऊपर हम आलू का बैटर लगाएंगे। आलू का बैटर चारों तरफ अच्छी तरह से स्प्रेड करिए।
कोनों पर आलू का बैटर अच्छी तरह से लगाइए, जिससे ये अच्छी तरह से चपक जाएं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। बीच बीच में लगा देने से किनारा खाने में अच्छा नहीं लगता है। इन बातों को, छोटी छोटी बातों को याद रखिएगा तो आपके पकौड़े बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होंगे। हमने सब ब्रेड पर बैटर को अच्छी तरह से लगा दिया है। दूसरी ब्रेड हमने तीन और ली हैं, इसको उसके ऊपर हम चपकाएंगे। इसमें हम टमाटो केचप लगाएंगे। अब इस पर हम एक एक ब्रेड को यूँ अच्छी तरह से चपका कर और दबा देंगे। अब इसको हम ट्रायंगल शेप में काटेंगे। आपको थोड़े छोटे बनाने हैं तो आप इसका एक एक पीस और कर सकते हैं। अब हम एक एक ब्रेड उठाकर बेसन में इसको इस तरह से डिप करेंगे। अब हम गरम तेल में आंच को मध्यम रखिए, जिसमें ब्रेड अच्छी तरह से पक जाए। हमारा ब्रेड का पकौड़ा बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से हम सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर लेंगे।
संडे का हमारा चटपटा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। इसको गर्म-गर्म चाय और टमाटर की चटनी के साथ सर्व करिए। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। यदि हमेशा की तरह आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करिए, कमेंट लिखिए, शेयर करना ना भूलिए। एक नई रेसिपी लेकर हम फिर मिलते हैं। तब तक के लिए ओके बाय।